बाइबल अध्ययन श्रृंखला के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। प्रभु आपको बहुत आशीष दे। मिलकर हम फिलिप्पियों के नाम प्रेरित पौलुस की पत्री का अध्ययन कर रहे हैं और आज हम दूसरे अध्याय की पहली आयत से आगे सीखेंगे। और इस अध्याय के अंदर प्रभु यीशु मसीह की श्रेष्ठता और महानता का वर्णन हमको देखने को मिलता है। लेकिन पहले प्रार्थना कर लेते हैं। परमपिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद देते हैं। प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम आपके चरणों पर आते हैं। पवित्र आत्मा, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप हमारी ये मदद कर रहे हैं कि प्रभु के वचन को हम सीख सकें, पढ़ सकें, जीवन में लागू कर सकें। प्रभु हमारी मदद आप करिए कि आपकी समानता में हम निरंतर बढ़ते चले जाएं। सारा आदर आपको हम देते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। दूसरा अध्याय उसकी पहली आयत, अतः यदि मसीह में कुछ शांति है, वहीं रुक जाना चाहता हूं। अतः, अतः जब आया है तो हमको इसके पहले क्या लिखा गया है, क्या कहा गया है, उसकी ओर जाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। एक के सत्ताईस, केवल इतना करो कि तुम्हारा चाल चलन मसीह के सुसमाचार के योग्य हो, कि चाहे मैं आकर तुम्हें देखूं चाहे न भी आऊं, तुम्हारे विषय में यही सुनूं कि तुम एक ही आत्मा में स्थिर हो। फिलिप्पी शहर की कलीसिया के अंदर हम ऐसा समझते हैं कि एकता की कमी आ रही थी। बढ़िया कलीसिया थी, अच्छी शुरुआत थी, उन्होंने बहुत त्याग और परिश्रम के साथ पौलुस की मदद करी थी, लेकिन पौलुस के पास ये खबर आई है इनके बीच में मतभेद हो रहे हैं, फूट पड़ रहा है, विरोध एक दूसरे का हो रहा है। और अब इस मुद्दे को पौलुस उठाकर उन्हें सिखाएगा। और आगे हम देखेंगे पौलुस यीशु के जीवन से उन्हें इसके बारे में सिखाएगा। आगे देखिए उनतीस में क्या लिखा है, क्योंकि मसीह के कारण तुम पर यह अनुग्रह हुआ कि न केवल उस पर विश्वास करो पर उसके लिए दुख भी उठाओ। पौलुस कह रहा है एकता में रहो और याद रखो कि तुम दुख उठा चुके हो, और चूंकि तुम दुख उठा चुके हो तुम्हारे जीवन से प्रभु की महिमा निरंतर होती चली जाए। और फिर तीसवीं आयत में वो हमें कहता है, और तुम्हें वैसा ही परिश्रम करना है जैसा तुमने मुझे करते देखा है। तुम्हें परिश्रम करना है, विश्वास के खातिर तुम्हें परिश्रम करना है, प्रार्थना में, सेवा में, त्याग में तुम्हें परिश्रम करते रहना है। अतः, अतः इसलिए, इतनी सारी बात कहने के बाद, इसलिए यदि मसीह में कुछ शांति, पांच बातें वो कहेगा, यदि मसीह में कुछ शांति और प्रेम से ढाढ़स और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है, पांच बड़ी बड़ी, मैं कहूँगा महंगी और महत्वपूर्ण बातों को पौलुस उनके सामने रखता और कहता है। इसलिए पहले कह चुका है और अब आगे कहेगा कुछ शांति। इंग्लिश में शब्द आए कंफर्ट, तसल्ली है। अगर मसीह में तुमको कुछ तसल्ली है, उतना ही नहीं, यदि मसीह में तुम्हें प्रेम मिला है, प्रेम के बारे में वो पहले कह चुका है। पहले अध्याय के अंदर आठवीं आयत में उसने हमसे कहा, इसमें परमेश्वर मेरा गवाह है कि मैं मसीह यीशु की सी प्रीति करके, जैसा मसीह हमसे प्रेम करता है वैसा मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। पौलुस कह रहा है यदि मसीह में कुछ शांति और प्रेम से ढाढ़स, प्रेम से ढाढ़स प्रार्थना में ही आप आपको मिलता है, लेकिन जब संपूर्ण प्रेम कायम है तो आपको ढाढ़स मिलता है। उतना ही नहीं, तीसरी बात, आत्मा की सहभागिता, पवित्र आत्मा की संगति। यीशु मसीह में आपको तसल्ली है, शांति या तसल्ली दोनों अपन यूज कर सकते हैं। नंबर दो, यीशु मसीह में प्रेम आपको उपलब्ध है जिससे आपको ढाढ़स मिलता है। नंबर तीन, इतना ही नहीं, पवित्र आत्मा की सहभागिता आपके साथ है। नंबर चार, कुछ करुणा, कुछ करुणा। ये जो शब्द करुणा है, इसको थोड़ा और समझने के लिए मैं आपको फिर से पहले अध्याय की ओर लेकर जाऊंगा, जहां पर लिखा है, पौलुस एक के साथ में कहता है, तुम सबके लिए ऐसा ही विचार करो क्योंकि तुम मेरे मन में आ बसे हो, आ बसे हो। और फिर एक के आठ में वो कहता है, मैं तुम्हारे लिए लालसा करता हूँ। ये जो शब्द है ना, प्रेम भरे शब्द है, कैसे कहें, लाड भरे शब्द हैं। पौलुस उसकी ओर कहता है, तुम्हें यीशु में तसल्ली मिली है, तुम्हें यीशु में प्रेम मिला है, तुम्हें यीशु में पवित्र आत्मा की सहभागिता मिली है, तुम्हें यीशु में करुणा मिली है, करुणा मिली है। और इतना ही नहीं, वो कहता है तुम्हें यीशु में दया मिली है, दया मिली है। इतनी बड़ी बड़ी बातें बोलने के बाद वो कहता है तो मेरा यह आनंद पूरा करो। फिर से आनंद आ गया। पहले वो कह चुका है मैं आनंदित हूँ और तुम भी आनंदित हो, लेकिन अब वो कह रहा है ये पांच बातें होने के कारण और जो कुछ मैंने तुमसे पहले कहा, इसलिए तुम मेरा ये आनंद पूरा करो। और फिर चार बातें पौलुस उनको निर्देश के रूप में कहेगा। देखिए क्या कहेगा, मेरा ये आनंद पूरा करो कि एक मन रहो, एक ही प्रेम, एक ही चित्त और एक ही मनसा रखो। पूरी पत्री के अंदर बार बार आपको एक ही, एक ही, एक ही, इसका तात्पर्य बहुत सारी चीज़ें हैं, उसमें से एक उठाकर बता रहा है पौलुस, ऐसा नहीं है। लेकिन जब एक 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 पौलुस इस शब्द का इस्तेमाल करेगा तो वह कह रहा है एकता बहुत है लेकिन एक हो जाओ।
आपको उदाहरण देता हूं मैं, एक ही चित्त, एक के सत्ताईस के अंदर उसने कहा, फिर उसी एक के सत्ताईस के अंदर एक ही आत्मा, अब वो कह रहा है एक ही मनसा, एक मन, बार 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 बार, करीब दस बार इसका प्रयोग पौलुस इसी पत्री के अंदर कर रहा है। इससे हमको ये समझ में आता है कि फिलिप्पियों की कलीसिया के अंदर फूट थी, सेवा थी लेकिन फूट थी, और उसको सुधारना पौलुस चाहता है। उनसे बहुत प्रेम करता है और इसलिए प्रेम के साथ पौलुस इस कलीसिया के सामने पेश आता है। एक बार और, तो मेरा ये आनंद पूरा करो कि एक मन रहो, एक मन रहो। एक मन कैसे रह सकते भैया? अगर दस लोग हैं कमरे के अंदर, एक मन कैसे होगा? पौलुस कह रहा है दस लोग हैं, दस इरादे होंगे, लेकिन एक साथ निर्णय कर लो कहाँ जा रहे हो, एक साथ निर्णय कर लो कैसे कर रहे हो, एक साथ निर्णय कर लो कि कहाँ कैसे क्या करोगे। जब वो कर लोगे, तय कर लोगे, तो एक मन के हो जाओगे, एक मन के हो जाओगे। इंग्लिश के अंदर दो शब्द हैं, यूनिटी और यूनिफॉर्मिटी, दोनों अलग अलग हैं। यूनिटी मतलब सब एक हैं, यूनिफॉर्मिटी मतलब सब एक जैसे दिखते हैं, बोलते हैं, सब एक समान हैं। कलीसिया के अंदर सब एक समान नहीं हो सकते, लेकिन एक मन वे रख सकते हैं, एकता में रह सकते हैं। इसलिए पौलुस इस बात को हमें याद दिलाते हुए कहता है, मेरा आनंद पूरा करो, और फिर वो कहता है एक ही मन, एक ही मन। उतना ही नहीं, एक ही प्रेम। कितनी बार आ गया प्रेम, आप देख रहे हैं। मसीह का प्रेम हम देख चुके हैं, फिर पौलुस का प्रेम हम देख चुके हैं, अब ये कह रहा है आपस में प्रेम, आपस में प्रेम। मेरा ये आनंद पूरा करो कि एक मन रहो, एक ही प्रेम, उसके बाद एक ही चित्त, एक ही चित्त, सामंजस्य में रहो। जब बड़े कॉन्सर्ट होते हैं म्यूजिक के, संगीत के, अलग-अलग वाद्य यंत्र बजाने वाले अलग-अलग जगह पर बैठते हैं, तो वो एक जैसा बजाते हैं, एक जैसा सुर आता है, लेकिन अलग-अलग वाद्य यंत्र बज रहे हैं अलग-अलग समय पर। और अगर साथ भी बज रहे हैं तो सबकी आवाज़ आ रही है, लेकिन सब एक साथ एक ही धुन में, एक ही सुर में, एक ही लय में वे लोग बजा रहे हैं। पौलुस कह रहा है फिलिप्पी के विश्वासियों, तुम भी ऐसा ही करो, एक ही चित्त के हो जाओ। और फिर चौथी बात कहते हैं एक ही मनसा के रहो। चार बात क्या थी? एक मन रहो, एक ही प्रेम, उसके बाद एक ही चित्त, और अब कह रहा है वो एक ही मनसा, एक ही लक्ष्य तुम रखो, एक ही लक्ष्य तुम रखो, और वो लक्ष्य तुम्हारा यीशु मसीह होने पाए। तीसरी आयत, विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ ना करो।
तो हमको यहाँ समझ में आ रहा है कुछ कुछ वहाँ पर इससे संबंधित हो रहा है। विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ ना करो। कुछ लोग होंगे जो झूठी बड़ाई चाह रहे होंगे, जो किया उससे ज़्यादा बोल रहे होंगे, या करने के बाद लोगों से वाहवाही चाह रहे होंगे, या किसी ने कुछ किया उसका विरोध ये लोग कर रहे होंगे। पौलुस उनको कहता है विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ ना करो। दो तीन आयत मैं आपको देता हूं विरोध को लेकर। दूसरा कुरिन्थी बारह अध्याय उसकी बीस आयत देखते हैं। दूसरा कुरिन्थी बारह अध्याय उसकी बीस आयत। क्योंकि मुझे डर है कहीं ऐसा ना हो कि मैं आकर जैसा चाहता हूं वैसा तुम्हें न पाऊं, और मुझे भी जैसा तुम नहीं चाहते वैसा ही पाओ, और तुम में झगड़ा, डाह, क्रोध, विरोध, ईर्ष्या, चुगली, अभिमान और बखेड़े हों। ये कुरिन्थ की कलीसिया को पौलुस लिख रहा है। हम फिलिप्पी शहर से बात कर रहे हैं पौलुस के साथ, वहाँ भी यही बात आई, विरोध। उसके बाद गलातियों की पत्री पांच अध्याय उसके बीस आयत में भी आपको ये शब्द देखने को मिलेगा। गलातियों की पत्री पांच अध्याय बीस आयत। यहाँ पर तो एक बड़ी सूची है और उस सूची को भी देख लेते हैं अपन। मैं उन्नीस से पढ़ता हूँ आपके लिए। शरीर के काम तो प्रकट हैं, अर्थात व्यभिचार, गंदे काम, लुचपन, मूर्ति पूजा, टोना, बैर, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, डाह, मतवालापन, लीला क्रीड़ा और इनके जैसे और और काम हैं। इनके विषय में मैं तुमसे पहले से कह देता हूँ, जैसा पहले कह भी चुका हूँ, कि ऐसे ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस न होंगे। पौलुस उन्हें चेतावनी दे रहा है, विरोध, ग्रुपिज्म, गुटबाजी तुम्हारे मध्य में ना हो और गुटबाजी को बढ़ावा देने वाले काम तुम मत करो। पौलुस कह रहा है विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ ना करो, पर इसके विपरीत देखिए, पर दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। जहां पर लोग अपने आप की बड़ाई चाह रहे थे, अपने आप को बढ़ावा देने के लिए दूसरों के बीच विरोध और फूट बढ़ा रहे थे, पौलुस कह रहा है इसके विपरीत, इसके ठीक विपरीत एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। ऐसे समय में जहां पर प्रतिस्पर्धा के कारण मनुष्य कुछ भी करने को तैयार है, पौलुस के शब्द हमें आज भी याद दिलाते हैं और हमें आज भी कटघरे में खड़ा करते हैं। यहाँ लिखा है, एक बार और मैं आपके लिए पढ़ूंगा, दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो।
मेरे प्रियो, ये केवल शब्द ही नहीं, ये मेरे और आपके लिए आदेश है। पौलुस नहीं, प्रभु यीशु मसीह के शब्द हैं ये। दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। चौथी आयत, हर एक अपने ही हित की नहीं वरन दूसरों के हित की भी चिंता करें। मसीह में आने के बाद यह हो नहीं सकता कि आपके स्वभाव में परिवर्तन न आए। ज़रूरी है कि आपके स्वभाव में परिवर्तन आना चाहिए। पहले आप कैसे थे वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन मसीह में आने के बाद, मसीह आपका प्रभु होने के पश्चात आपका स्वभाव कैसा है? पौलुस यहाँ हमें सुझाव नहीं, आदेश दे रहा है, दूसरों को अपने आप से अच्छा समझो। इतना ही नहीं, हर एक अपने ही हित की नहीं, तुम अपने हित का ध्यान रखना पौलुस को कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब ये करते हैं। लेकिन पौलुस एक नई बात कह रहा है, अपने ही हित की नहीं वरन दूसरों के हित की भी चिंता करना। कितना समय हुआ आपने दूसरों की चिंता करी? कितना समय हुआ आपने अपने आप का ही नहीं अन्यों का ख्याल रखा? कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हमेशा दूसरों का ही ख्याल रखते हैं, अपना ख्याल नहीं रखते। ऐसा नहीं होना चाहिए, संतुलन चाहिए। अपना भी ख्याल रखिए लेकिन अन्यों का भी ख्याल रखें। हवाई जहाज में जब आप जाते हैं, आपको हर बार एक जानकारी अथवा सूचना सुनने को मिलती है। माइक से आवाज़ आती है हवाई जहाज के अंदर, आप जिस सीट पर बैठे हैं उसके ऊपर ऑक्सीजन की कमी होने पर एक मास्क नीचे आएगा और अगर ऑक्सीजन लेवल कम हो जाए तो मास्क अपने मुंह में लगा लेना। और फिर सूचना के अंदर एक और लाइन आती है, दूसरों की सहायता करने से पहले अपना मास्क जरूर लगा लेना। मसीह जीवन में भी ये बहुत ज़रूरी है। कई बार हम दूसरों के लिए करते हैं, अपने आप के लिए नहीं करते। लेकिन कई बार हम अपने आप के लिए करते हैं और दूसरों के लिए नहीं करते हैं। पौलुस कह रहा है, हर एक अपनी ही हित की नहीं वरन दूसरों के हित की भी चिंता करे। बोलकर छोड़ नहीं रहा। पांचवी आयत में देखिए, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। पौलुस इतनी बड़ी सूची देने के बाद, इतने कठिन कामों को करने का आदेश जारी करने के बाद पौलुस कह रहा है, यह हवा में मैं आदेश नहीं दे रहा हूं, हमारे प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव ऐसा ही था और चूंकि उसका स्वभाव ऐसा था, ये जरूरी है कि उसके शिष्यों का भी स्वभाव ऐसा ही होने पाए। जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। मेरे साथ एक बार बोलिए, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। तो मसीह यीशु का स्वभाव कैसा था, इसके बारे में हम अगले सत्र के अंदर अध्ययन करेंगे। प्रभु आपको बहुत आशीष दे।